नमस्कार दोस्तों, फटाफट से जानेंगे देश के सभी राज्यों का अगले आने वाले 24 से 48 घंटों का मौसम का हाल कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों, मौसम विभाग ने बताया है कि भारत में मौसम तेजी से करवट ले रहा है। दिल्ली और उत्तर प्रदेश समेत देश के अधिकांश हिस्सों में अब लोगों को बारिश से राहत मिलेगी और गर्मी का नया दौर भी शुरू हो सकता है। वहीं उत्तर पश्चिमी भारत में बारिश होने की संभावना व्यक्त की गई है। मछुआरों के लिए भी समुद्र में न जाने की सलाह दी गई है। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक यूपी में अब बारिश का दौर थमेगा और तापमान में भी बढ़ोतरी होगी। अगले चार से पाँच दिनों तक अधिकतम तापमान के जो है 40 डिग्री सेल्सियस के पार जाने की संभावना है। इससे पहले विभाग ने आज तक जो है बादल छाए रहने और बारिश होने को लेकर पूर्वानुमान जारी किया हुआ था। वहीं दोस्तों, मौसम विभाग के मुताबिक उत्तराखंड में तीन दिन बाद लोगों को बारिश और बर्फबारी से राहत मिली है। विभाग ने आज भी धूप खिलने की संभावनाएं व्यक्त की गई है। हालांकि पर्वतीय क्षेत्रों में जो है अभी भी बादल छाए हुए हैं। वहीं मौसम विभाग के अनुसार अगले दो से तीन दिनों के दौरान जो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में अधिकांश स्थानों पर हल्की से लेकर मध्यम वर्षा और अलग अलग स्थानों पर बारिश से बहुत भारी वर्षा होने की संभावना है। वहीं अगले दो दिनों के दौरान ही दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी और अंडमान व निकोबार द्वीप समूह और अंडमान सागर के आसपास के इलाकों में 40 से लेकर 50 किलोमीटर प्रति घंटे की तेज रफ्तार से तेज हवा चलने की भी संभावना है। वहीं हवा की गति धीरे धीरे बढ़कर जो है 70 किलोमीटर प्रति घंटे तक की हो सकती है। वही दोस्तों, अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान जो है तमिलनाडु और दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक में हल्की से लेकर मध्यम बारिश के साथ ही कहीं कहीं पर भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं पूर्वोत्तर भारत, सिक्किम, आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों में, तेलंगाना और मध्य महाराष्ट्र में भी हल्की से लेकर मध्यम बारिश होने की संभावनाएं व्यक्त की गई है। जबकि पश्चिमी हिमालय पर एक या दो स्थानों पर मध्यम बौछारों के साथ ही छिटपुट हल्की बारिश होने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। वहीं उत्तर पश्चिमी और पश्चिमी राजस्थान में हल्की बारिश और धूल भरी आंधी चल सकती है, जबकि पंजाब, हरियाणा, छत्तीसगढ़, ओडिशा, गंगे, पश्चिम बंगाल, केरल और अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में भी हल्की से लेकर मध्यम बारिश होने की संभावना है। जबकि उत्तर पश्चिमी, मध्य और पूर्वी भारत में दिन का तापमान धीरे धीरे बढ़ सकता है अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान। इसके साथ ही दोस्तों बात करें कि देश भर का मौसमी सिस्टम है जो क्या कहता है, तो दोस्तों मौसम विभाग ने बताया है कि तमिलनाडु के ऊपर एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है, जो कल जो है दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी के ऊपर एक ताजा चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र भी विकसित होने की उम्मीद है। जबकि अगले दो दिनों के दौरान एक कम दबाव का क्षेत्र बन सकता है, जो एक डिप्रेशन में भी सशक्त होने की संभावना है। इसके मध्य बंगाल की खाड़ी की ओर लगभग उत्तर की ओर बढ़ते हुए एक चक्रवाती तूफान में तीव्र होने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। वहीं बात करें दोस्तों के बीते 24 घंटों के दौरान संपूर्ण भारत का मौसम कैसा रहा, यानी कि कहां पर बारिश हुई और कहां पर आंधी तूफान दर्ज किया गया है, तो दोस्तों मौसम विभाग ने बताया है कि बीते 24 घंटों के दौरान पूर्वोत्तर भारत, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मराठवाड़ा और दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक में हल्की से लेकर मध्यम बारिश हुई है तथा उत्तर पंजाब, सिक्किम और सौराष्ट्र सहित कच्छ में भी हल्की से लेकर मध्यम बारिश दर्ज की गई है बीते चौबीस घंटों के दौरान। वहीं अंडमान व निकोबार द्वीप समूह, विदर्भ, मध्य महाराष्ट्र, तटीय आंध्र प्रदेश और तेलंगाना सहित ओडिशा में भी कुछ स्थानों पर और झारखंड सहित बिहार के भी एक दो स्थानों पर हल्की बारिश हुई है, जबकि राजस्थान के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश और धूल भरी आंधी दर्ज की गई है बीते चौबीस घंटों के दौरान।
तो दोस्तों ये था संपूर्ण भारत का अगले आने वाले 24 से 48 घंटों का मौसम का पूर्व अनुमान। अभी आपके क्षेत्र का मौसम कैसा और आप किस क्षेत्र से हैं वो अपने नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा, ताकि अगले आने वाले वीडियो में जो है हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित, आपके गाँव से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो जरूर से कर दें और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।